नमस्कार, InKhabar में आप सभी का स्वागत है। अमेरिकी कंपनी फोर्ड ने तमिलनाडु और गुजरात संयंत्रों में लगभग 2.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किया है। अब ताजा घटनाक्रम में फोर्ड ने फैसला लिया है कि इन संयंत्रों से उत्पादित इकोस्पोर्ट, फिगो और एस्पायर जैसे वाहनों की बिक्री बंद कर देगी। अमेरिका के प्रमुख वाहन कंपनी फोर्ड मोटर पुनर्गठन के प्रयासों के तहत भारत में अपने दो विनिर्माण संयंत्र बंद करेगी और देश में केवल आयातित वाहनों की बिक्री करेगी। आगे चलकर फोर्ड भारत में केवल मस्टैंग जैसे आयातित वाहनों की ही बिक्री करेगी। मामले की जानकारी रखने वाले एक अन्य व्यक्ति ने कहा, यह पुनर्गठन का फैसला है। कंपनी सिर्फ आयातित वाहनों की ओर रुख करेगी। जल्दी कंपनी की ओर से इस बारे में औपचारिक घोषणा किए जाने की उम्मीद है। फोर्ड भारत के वाहन बाजारों में अपनी पहचान बनाने के लिए कई वर्षों से संघर्ष कर रही है। ford india के पास सालाना छह लाख दस हजार इंजन और चार लाख चालीस हजार वाहनों की स्थापित विनिर्माण क्षमता है। कंपनी ने फिगो एस्पायर और इकोस्पोर्ट जैसे अपने मॉडलों को दुनिया भर के 70 से अधिक बाजारों में निर्यात किया है। अब जब फोर्ड मोटर्स ने भारत की दोनों मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को बंद करने का फैसला लिया है, तो ऐसे में 4000 से ज्यादा कामगारों के चेहरे उदास हैं। दो अरब से ज्यादा का घाटा झेल रही कंपनी की अब कमर टूट चुकी है। कंपनी की हालत सामान्य नहीं रह गई है। लेकिन एक समय ऐसा था जब इस कंपनी ने रतन टाटा को बेइज्जत किया था। यह वह दौर था जब उन्नीस सौ इक्यानवे में रतन टाटा ग्रुप के चेयरमैन बने थे। तब टाटा मोटर्स की पहचान ट्रक बनाने की सबसे बड़ी कंपनी के तौर पर होती थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में टाटा मोटर्स ने कार बनाने का फैसला लिया। साल के आखिर में टाटा इंडिका लॉन्च हो गई। ये पहली मॉडर्न कार थी जिसे किसी भारतीय कंपनी ने डिजाइन किया था। वो दिन रात काम करने लगे। जब कार मार्केट में लॉन्च हुई तो उम्मीदें बहुत थी, पर रतन टाटा का सपना टूटने लगा, क्योंकि मुंबई में भारी बारिश के दौरान अगर किसी कार ने सबसे ज़्यादा झटके खाए हों और अगर किसी कार में सबसे ज़्यादा शिकायतें आई हों तो वो टाटा इंडिका ही थी। आपको वो वाक्य बताते हैं। फोर्ड मोटर्स के चेयरमैन बिल फोर्ड ने भारत की सबसे बड़ी औद्योगिक हस्ती को औकात दिखाने की कोशिश की थी। बिल फोर्ड ने रतन टाटा से कहा कि जब पैसेंजर कार बनाने का कोई अनुभव नहीं है तो तुमने ये बचकाना हरकत क्यों की? हम आपका कार बिजनेस खरीद कर आप पर उपकार करेंगे। रतन टाटा बुरी तरह हिल गए। उसी रात उन्होंने कार बिजनेस बेचने का फैसला टाल दिया। अगली फ्लाइट से वापस लौटे और उसके बाद आज का दिन है जब रतन टाटा का खुद का पैसेंजर कार का बिजनेस उफान भर रहा है।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।